हाय एवरीवन, मेरा नाम है विजय और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक प्रोडक्ट की जो कि मैंने फ्लिपकार्ट की बिग बिलियन डे सेल में परचेज़ किया। बेसिकली मैंने आईफोन परचेज़ किया था फिफ्टी थाउजेंड से कम वाले प्राइस में। मैं एक प्लस मेंबर हूँ तो मैंने उसी रात को ये प्लेस कर दिया था। आप ऑर्डर टाइम देख सकते हैं एक बज के छः ए एम पे। बट ये ऑर्डर सत्ताईस तारीख तक, यानी कि आज जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तब तक ना शिप हो रहा था, ना क्या, ना सेलर से प्रोसेस हो रहा था, कोई इस पर अपडेट नहीं मिल रहा था। मैंने काफ़ी बार फ्लिपकार्ट को कॉल किया और काफ़ी ट्वीट वगैरह सब किए, बट कुछ भी नहीं हो रहा था। बट आज फाइनली ये शिप हो गया है ट्वेंटी सेवन्थ को दिन में तीन बज के तेरह मिनट पे, आप जैसा कि देख सकते हैं। तो काफ़ी सारे लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कि यार ये कैसे शिप हुआ और क्या इसका पूरा प्रोसीजर था। तो मैं आपको बताता हूँ मैंने क्या क्या किया जिसकी वजह से ये आज शिप हो गया। तो सबसे पहले यार बाईस तारीख को ही ये शिप नहीं हुआ, तो बाईस को तो मैंने कुछ भी नहीं किया। तेईस तारीख को मैंने फ्लिपकार्ट को कॉल किया, कॉल मी बैक रिक्वेस्ट प्लेस की और उससे मुझे पता चला कि यार ये प्रोडक्ट अब तक शिप नहीं हुआ, बट अप्रूव्ड है सेलर की तरफ से और कुछ प्रॉब्लम है लॉजिस्टिक डिपार्टमेंट में और फ्लिपकार्ट में, इसलिए शिप नहीं हो रहा है या सेलर का कोई डिफ़ॉल्ट है। बाद में मुझे दो तीन बार ये भी बताया गया। तो जो फर्स्ट स्टेप मैंने लिया वो ये था कि यार फ्लिपकार्ट में एक call me back request place की और उन्होंने मेरा इशू बताया और मेरा जो कंसर्न था बताया कि अभी तक मेरा प्रोडक्ट शिप नहीं हुआ, बट कोई सेटिस्फैक्ट्री आंसर मुझे वहाँ से नहीं मिल रहा था, ना कुछ रिस्पॉन्स आ रहा था। काफ़ी बार मैंने कॉल्स किए। उसके बाद मैंने ट्विटर पर एक ट्वीट किया जिसमें मैंने टैग किया फ्लिपकार्ट को, फ्लिपकार्ट सपोर्ट को, लिखा उस पर कि Truecomretail जो हैं जिनसे मैंने परचेज़ किया है उनको भी मैंने उसमें हैश टैग के साथ लिखा और पूरा अपना डिटेल बताया कि यार ये ये प्रॉब्लम है मुझे और मेरा प्रोडक्ट शिप नहीं हुआ है। स्क्रीनशॉट भी अटैच किया। तो उसके बाद मुझे एक कॉल आया फ्लिपकार्ट की ओर से कि आपने ट्विटर पे ऐसा पोस्ट किया है और एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आपने ये रिक्वेस्ट और कंप्लेंट डाली है। तो उन्होंने मुझे बोला कि वो बिल्कुल इसे एड्रेस करेंगे और इसका रेजोल्यूशन मुझे जल्द से जल्द प्रोवाइड कराएंगे। बट कुछ दिनों तक तो कुछ भी नहीं हुआ। मैं डेली ट्वीट कर रहा था और डेली कंप्लेन भी कर रहा था फ्लिपकार्ट कस्टमर सपोर्ट में। तो जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है जो उनका कॉल आया वो सिर्फ इसी वजह से था, कस्टमर सपोर्ट पे कंप्लेन करने से तो मुझे नहीं लगता कि वापस कोई कॉल बैक आया। जो मुझे लगता है ट्विटर पे ट्वीट करने से ये सब हुआ है। और मेरा ही नहीं काफ़ी सारे लोगों को ये इशू था। लास्ट वाले वीडियो में भी इतने सारे लोग हैं, आप देख सकते हैं काफ़ी सारे लोगों ने यही प्रॉब्लम बताई है। ट्विटर पर भी काफ़ी सारे लोगों ने ये चीज़ पोस्ट की है। तो जो सिंपल सा एक सोल्यूशन मुझे लग रहा है वो ये है कि आप ट्विटर पे एक पोस्ट कीजिए, ट्वीट कीजिए, उसमें टैग कीजिए फ्लिपकार्ट, फ्लिपकार्ट सपोर्ट को, Truecomretail को भी आप उसमें मेंशन कीजिए और उसमें अपना इशू बताइए कि आपने ये प्रोडक्ट ऑर्डर किया और अभी तक शिप नहीं हुआ, इसका क्या रीज़न है। वहाँ से आपको एक हाथों हाथ रिप्लाई भी मिल जाता है जो कि एक ऑटोमेटेड रिप्लाई है, जिससे कुछ फ़ायदा नहीं होगा। आप उस पर दोबारा अगर रिप्लाई करेंगे तो हाथों हाथ एक ऑटोमेटेड रिप्लाई भी आ जाता है लगभग तीन चार मिनट के अंदर। लेकिन आपको करना ये है कि बस ट्वीट करती जाइए डेली और फ्लिपकार्ट को कॉल करते रहिए कि आपका इशू हाईलाइट हो रहे और एस्केलेटेड रहे। और उनको ये मेंशन करने को ज़रूर बोलिएगा जब भी कॉल आए कि आपका ऑर्डर कैंसिल नहीं होना चाहिए, क्योंकि अब इसका प्राइस काफ़ी बढ़ गया है।
आप उन्हें बस ये बोलिए कि आपका प्रोडक्ट जल्द से जल्द शिप हो जाए और इसी इशू को वो हाईलाइट करते रहें। तो बस यार ये दो ही तरीके हैं जिससे मुझे लग रहा है कि मेरा प्रोडक्ट आज शिप हो गया और उम्मीद करता हूँ आप लोगों का भी हो जाए। काफ़ी सारे लोगों के यार फ़ोन पेंडिंग है, हम पूरे साल वेट करते हैं कि बिग बिलियन डे सेल या अमेज़ॉन की सेल आएगी। अमेज़ॉन से तो यार मुझे ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं हुआ और मैंने कुछ परचेज़ भी नहीं किया। इस बार सिर्फ ये iPhone 13 परचेज़ किया और इतनी बड़ा इशू आ गया। लास्ट टाइम भी मैंने परचेज़ किया था iPhone 12 big billion day sale में, बट ऐसा कुछ इशू नहीं था यार। तीन अक्टूबर को प्लेस किया था और पाँच को रिसीव भी हो गया प्रोडक्ट और काफ़ी सही था, जेन्युइन था। बट इस बार पता नहीं क्यों ये इशू आ रहा है। तो यार फ्लिपकार्ट से बिल्कुल ये मैं एक रिक्वेस्ट करूँगा कि यार ऐसा मत करो, लोग काफ़ी टाइम वेट करते हैं। काफ़ी सारे लोगों का ऑर्डर कैंसिल भी हो गया, बट मुझे ऐसा सुनने में आया और काफ़ी सारे लोगों ने बताया कि उनको एक कूपन मिल रहा है, सात हज़ार एक सौ का मिल रहा था पहले, अब शायद दस हज़ार रुपये का मिल रहा है जिनका कैंसिल हो रहा है और वो नया ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। बट उसमें भी डिलीवरी डेट आप देखेंगे तो काफ़ी नौ दस अक्टूबर के बाद की है। तो आप बस उनसे बोलिए कि आपका ये पुराना ऑर्डर कैंसिल ना हो और इसे जल्द से जल्द शिप करा दिया जाए। यही एक पॉसिबल सोल्यूशन है अभी तक। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि यार आप लोगों का भी फ़ोन जल्द से जल्द शिप हो जाए या फ़ोन के अलावा और कोई प्रोडक्ट है तो शिप हो जाए और आपको मिल जाए जो भी आपने ऑर्डर किया था। अगर वीडियो पसंद आई हो तो उसको शेयर कर देना, लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तक कर लो। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि आपका प्रोडक्ट अभी तक आपको मिला या नहीं, या शिप हो गया या कैसी स्टेट में है। स्क्रीनशॉट आप बिल्कुल शेयर कीजिए ट्विटर पे, और कोई अभी तक वे नहीं है इसका। तो बस उम्मीद करता हूँ जल्द से जल्द आपके प्रोडक्ट्स आपको मिल जाएँ। Thank you for watching the video.